Hello friends, आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं अपने YouTube channel sahosoft solutions पर, और आप देख रहे हैं हमारा angular 14 का फुल tutorial सीरीज। दोस्तों, जैसा कि सीरीज के पिछले वीडियो में हमने ये देखा कि सिलेक्टर मेटा डेटा का क्या कंसेप्ट होता है, कितने तरीके से यूज करते हैं, और आज जो वीडियो लेकर आए हैं इसमें हम ये देखेंगे कि टेम्पलेट और templateURL का क्या कंसेप्ट है, जो कि एक कंपोनेंट का मेटा डेटा है। आप ऑलरेडी जान चुके हैं इस प्लेलिस्ट में ही कि मेटा डेटा क्या होता है और डेकोरेटर क्या होता है। तो कंपोनेंट का हर कोई भी आप कंपोनेंट क्रिएट करते हैं तो उसके अंदर templateURL लिखा हुआ आता है, ठीक है। तो templateURL के बदले में हम टेम्पलेट क्यों लिखते हैं, दोनों में डिफरेंस क्या होता है, किस तरीके से उसका सिंटेक्स लिखते हैं, इसके बारे में इस वीडियो में हम डीपली डेमो करके देखने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो tutorial को। सबसे थोड़ा सा थ्योरी पार्ट समझते हैं इसके बारे में। तो देखते हैं टेम्पलेट और templateURL के बारे में कि टेम्पलेट और templateURL क्या होता है। देखिए, सबसे पहले समझिए कि आपको ऑलरेडी पता है कि you know that the @component decorator function take an object and इस ऑब्जेक्ट कंटेन्स मेनी प्रॉपर्टीज। यहाँ पर प्रॉपर्टीज का मतलब मेटा डेटा से है, ठीक है। बहुत सारे प्रॉपर्टीज होते हैं, ठीक है। उसी में आपको मिलता है templateURL, ठीक है। उस प्रॉपर्टीज के अंदर आप टेम्पलेट और templateURL use कर सकते हैं। बाय डिफॉल्ट जो लिखा हुआ आता है templateURL, क्योंकि रिकमेंडेशन होता है कि आप templateURL ही लिखिए, ठीक है। टेम्पलेट क्यों यूज करते हैं? इनलाइन टेम्पलेट्स लिखने के लिए। जब आपको ऐसी जरूरत है कि एक दो लाइन का HTML लिखना है तो आप डायरेक्टली टाइप स्क्रिप्ट के फाइल पर ही, TS file पर ही templateURL को हटाकर टेम्पलेट लिख सकते हैं और उसके अंदर इनलाइन HTML लिख सकते हैं। लेकिन ये रिकमेंडेशन नहीं है। एंगुलर बोलता है कि आप एक्सटर्नल टेम्पलेट लिखिए, ठीक है। एक दो लाइन का है तो काम चलिए, कोई दिक्कत नहीं। अगर बहुत बड़ा HTML आपको लिखना है तो आप यहाँ ना लिखकर यहाँ पर लिखेंगे बहुत बड़ा HTML, यहीं पर HTML और यहीं पर टाइप स्क्रिप्ट में आपका उसका लॉजिक का फाइल भी लिखेंगे तो बहुत ही प्रॉब्लम हो जाएगा, कॉम्प्लेक्स हो जाएगा आपका पेज। कोई दिक्कत होगा तो आपको फाइंड आउट करने में दिक्कत होगा। इसलिए आप एक्सटर्नल टेम्पलेट का फाइल लिखिए। जब एक्सटर्नल टेम्पलेट लिखते हैं तो किसी न किसी HTML file का पाथ उसी templateURL के अंदर रखना होता है, ठीक है। तो चलिए प्रोजेक्ट के अंदर हम अच्छे तरीके से समझते हैं इसके बारे में और भी कि क्या, और भी हम समझेंगे क्या मल्टीपल templateURL रख सकते हैं क्या, या फिर मल्टीपल टेम्पलेट रख सकते हैं क्या, फिर दोनों को रख सकते हैं क्या, ये भी जानना चाहिए आपको। तो चलिए देखते हैं। तो ये वही प्रोजेक्ट है जो पिछले वीडियो में हम देख रहे थे, जहाँ पर हमने सिलेक्टर के बारे में देखा, हम templateURL और टेम्पलेट्स के बारे में देख रहे हैं, ठीक है। तो देखिए, अभी आप ऐप कंपोनेंट को बंद करते हैं। स्टूडेंट कंपोनेंट और स्टूडेंट कंपोनेंट का HTML का फाइल है। तो देखिए यहाँ पर स्टूडेंट डॉट कंपोनेंट और HTML का पार्ट डाला हुआ है, जो कि एक्सटर्नल फाइल है ये वाला। यहाँ पर जो भी चीज़ें लिख रहे हैं हमारे ब्राउजर पर जाकर लोड हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर और जैसे मान लीजिए ब्राउजर पर आप चल के देखेंगे तो यहाँ पर स्टूडेंट कंपोनेंट लिखा हुआ आ रहा है, ठीक है। ये दोनों कहाँ से आ रहा है? ऐप कंपोनेंट से, जो कि ऑलरेडी मैंने आप लोग को दिखा रखा है, ठीक है। तो ये स्टूडेंट कंपोनेंट से आ रहा है। यहाँ पर कुछ और भी लिखते हैं, जैसे मान लीजिए मैं कोई एक टेबल ही बना दूँ तो ये भी जाके दिखने लगेगा, ठीक है। जैसे यहाँ पर मैं कर दूँ बोल्ड, सॉरी बॉर्डर और 1 कर दिया। और यहाँ पर मान लीजिए कि हम कर देते हैं कि TR TH name TH कर दिया, यहाँ पर करता हूँ फर्स्ट नेम, ऐसी बस दिखाने के लिए ताकि लोड होता आपको दिखे। और यहाँ पर मैं करता हूँ लास्ट नेम, ठीक है। आगे मैं TR लेता हूँ, एक TD लेता हूँ और यहाँ पर लेता हूँ चंदन, यहाँ पर एक TD लेता हूँ कुमार, कर दिया। अब देखिए ये टेबल भी लोड हो जाएगा उस ब्राउजर पर जाकर, देखिए टेबल भी लोड हो गया। ये दोनों कहाँ से आ रहा है, आपका आ रहा है स्टूडेंट कंपोनेंट से, ठीक है। आपने एक एक्सटर्नल फाइल पर, इसको बोलते हैं एक्सटर्नल HTML file, क्योंकि यहाँ पर एक्सटर्नल HTML आप लिख रहे हैं। अगर आपको ऐसा जरूरत पड़ गया कि बहुत बड़ा नहीं है, मैं क्यों एक अलग से फाइल लूँ, तो आप यहीं पर इनलाइन HTML लिख सकते हैं। इसको कमेंट करिए, ठीक है, और कमेंट करके और यहाँ पर लिखिए टेम्पलेट, और टेम्पलेट को लिखकर यहाँ पर लिखिए सिंगल कोट्स अगर देते हैं तो एक ही लाइन, जैसे मान लीजिए मैं दिखाता हूँ डिफरेंस, सिंगल कोट्स देते हैं तो मल्टीपल लाइन में HTML कैसे लिखें, उसके लिए कौन सा साइन देना होगा, ठीक है। तो अगर यहाँ पर मान लीजिए हम कर देते हैं क्या H1, ठीक है, तो लिखता हूँ हेलो वर्ल्ड H1। देखिए तो अब ये क्या हो जाएगा, जो हमने अभी इस HTML पर जो लिखा था टेबल और ये स्टूडेंट कंपोनेंट सब कुछ हट जाएगा, अब केवल हेलो वर्ल्ड लिखा हुआ आ जाएगा, क्योंकि इसका हमने कनेक्शन हटा दिया, हेलो वर्ल्ड लिखा हुआ आ गया। तो इसका मतलब क्या है कि आप इनलाइन HTML भी लिख सकते हैं, जो कि हमने यहाँ पर लिखा, ठीक है। लेकिन रिकमेंडेशन यही है कि आप टेम्पलेट वाले एक्सटर्नल HTML ही लिखिए। अब यहाँ पर देखिए कि अगर मल्टी लाइन में HTML लिखना है तो अगर मैं यहाँ पर लिखता हूँ कोई पैराग्राफ, ठीक है, देखिए एरर आ चुका है, और हाय how are you कुछ भी लिख लीजिएगा, और इसको मैं पैराग्राफ को बंद करता हूँ, ठीक है। देखिए एरर आ गया है। सिंगल कोट्स देते हैं तो आपको सिंगल लाइन में ही HTML लिखना पड़ेगा, जैसे हटा दूंगा एरर हट जाएगा, जैसे ही मल्टी लाइन में करूंगा एरर आ जाएगा। देखिए सिंगल लाइन में करूंगा तो चलेगा, कोई दिक्कत नहीं। यही लोग पूछते हैं कि सिंगल लाइन में करने के लिए सिंगल कोट्स क्यों लिखते हैं, डबल लाइन में लिखने के लिए क्या लिखना होगा। डबल लाइन अगर करना है तो आपको टिक्स का साइन देना पड़ेगा मल्टी लाइन में लिखने के लिए HTML, क्योंकि एक ही लाइन में सारा HTML लिखना तो पॉसिबल नहीं है, आपको मल्टी लाइन में लिखना ही होगा। तो यहाँ पर टिक्स का साइन देंगे। टिक्स का साइन क्या होता है, आपको टिल्ड वाले बटन पर मिलेगा टिक्स का साइन, और यहाँ पर भी टिक्स के साइन से बंद कर दीजिए इसको, ठीक है। देखिए मल्टी लाइन में भी चल गया, आपका मल्टी लाइन में दिखने लगेगा। देखिए अगला चीज़ कि क्या हम दोनों रख सकते हैं क्या? इसको भी मान लीजिए मैंने रख लिया, क्या इफेक्ट पड़ेगा? चलिए देखिए ब्राउजर पर मैंने templateURL भी रख लिया, टेम्पलेट भी रख लिया, क्या दिखेगा? टेम्पलेट दिखेगा, templateURL दिखेगा या दोनों दिखेगा? इसका रिजल्ट तो देखिए इसका आउटपुट क्या आ रहा है कि हमारा templateURL ही रिकमेंडेड होता है। अगर दोनों आप रखते हैं तो templateURL ही लोड होगा। देखिए हमने क्या लिखा है, templateURL और टेम्पलेट। अगर आपको लग रहा है तो इसको हम अगर ऊपर भी कर देते हैं, कट करके इसको हमने ऊपर कर दिया, ठीक है, पेस्ट किया, देखिए अभी भी हमारा templateURL ही लोड होता दिखेगा। देखिए templateURL hello world नहीं दिख रहा है। दूसरा चीज़ कि अगर हम दो दो templateURL रख दें तब क्या होगा, या फिर दो दो टेम्पलेट रख दें तो भी रिकमेंडेड नहीं है। ये चीज़ हमेशा आपको अपने माइंड में रखना है कि आपको दोनों में से कोई एक ही रखना है। अगर दोनों रखेंगे तो templateURL का प्रायोरिटी हाई होता है, इसलिए आपको templateURL रखना है क्योंकि दिखने वाला चीज़ है, ठीक है। जैसे मान लीजिए एक शर्ट है, उसके ऊपर एक दूसरा शर्ट रख पहन लीजिए तो क्या फ़ायदा, एक ही दिखेगा। तो उसी तरीके से templateURL जो है आप एक ही रखेंगे, या टेम्पलेट रखेंगे या templateURL रखेंगे। अगर templateURL रखेंगे तो दोनों में से केवल एक ही रखेंगे। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा टेम्पलेट और templateURL के बारे में। फिर भी आपके माइंड में कोई कंफ्यूजन हो तो हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करिए, हम आपके कमेंट का रिप्लाई करेंगे। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, इसी तरीके से डीपली लेकर आएंगे अगले वीडियो में स्टाइल और स्टाइल URL के बारे में, जो कि बहुत ही डीपली होगा। उसके बारे में भी देख सकते हैं, देखेंगे कि हम एरे ब्रैकेट क्यों लगा हुआ है वहाँ पर, बाकी सारे जगह सिंगल कोट्स है तो यहाँ पर एरे ब्रैकेट क्यों है, क्या हम उसके अंदर मल्टीपल CSS रख सकते हैं क्या, अगर रख सकते हैं तो कैसे रखेंगे। इन सारे क्वेश्चंस का आंसर आपको अगले वीडियो में मिलेगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much.